हाँ तो ये सब लोग अपना खाना वाना साइड में रख करके अब सुनो ध्यान से हमारा अगला टॉपिक, ये है River problem. ये भी रेन प्रॉब्लम की तरह ही एप्लीकेशन है वेक्टर की, वेक्टर के एडिशन की, वेक्टर के सब्ट्रैक्शन की, उसकी एप्लीकेशन है। इसको बोलते हैं हम River problem या टू डायमेंशनल मोशन है, जहाँ पे बॉडी टू डायमेंशन कवर करती है, यानी कि कुछ हॉरिजॉन्टल में चलेगी, कुछ उसके परपेंडिकुलर किसी और डायरेक्शन में भी चलती है, यानी कि दो इंडिपेंडेंट डायरेक्शन में जब बॉडी बॉडी मूव करती है तो ये उस तरह का हमारा एक और मोशन है। क्या है ये River problem, क्या परेशानी है नदी की, वो जानते हैं। तो फिर से परेशानी कोई नदी की नहीं है, परेशानी हमारी है। कोई रिवर है, चलता हुआ, चलती रिवर में पानी बहता आपने देखा ही होगा, तो चलती हुई नदी को हमें पार करना है, तो उसके केस में कैसे पार किया जाए वो देखा, वो हम यहाँ पे स्टडी करेंगे। हम पार करेंगे तो क्या होगा, क्या कंडीशनें रहेंगी, उस पर स्टडी करते हैं हम। तो किसी भी रिवर की एक वेलोसिटी होती है, उसे मैंने माना वेलोसिटी ऑफ वी आर से मैं उसको रिप्रेजेंट कर रहा हूँ। ये वेलोसिटी ऑफ रिवर है जिससे वो नदी बह रही है, ठीक है। उसकी अपनी कोई स्पीड होती है तीन किलोमीटर पर आवर, चार किलोमीटर पर आवर, जो भी रिवर की स्पीड है वो है। डी उसकी विड्थ है, यानी डी नदी की चौड़ाई कितनी है वो है, तो ये डी वाला पोर्शन वो है। अच्छा, इस टाइप के कुछ क्वेश्चन आपके रीजनिंग में भी आते हैं, लेकिन उस केस में हम नदी को क्रॉस करते हैं या तो उसके अलोंग या उसके अगेंस्ट, मतलब हमें क्रॉस नहीं, आर पार नहीं करनी होती है नदी, उसके अलोंग बहना होता है, तैरना होता है, तो उसके अलोंग तैरना होता है या उसके अगेंस्ट तैरना होता है। ये टॉपिक हमारा उसमें रीजनिंग में भी आता है, यहाँ भी मैं कराऊंगा, तो कोई बात नहीं। अभी हम दूसरा टॉपिक कर रहे हैं, मतलब जब नदी आगे जा रही है हम उसे पार करना है, हमें दूसरे किनारे पहुंचना है, ये वो वाला टॉपिक हम कर रहे हैं। तो डी उसकी विड्थ है नदी की, कितना नदी की चौड़ाई है, ये वो वाली बात है। अब एक आदमी है, एक स्विमर है, वो खड़े पानी में, स्टिल वाटर में, जो उसकी स्पीड है तैरने की वो हमको दी जाती है इसमें, वो हमने मान ली वेलोसिटी एम, वी एम। तो वी एम क्या है, अगर नदी नहीं चल रही होती तो आदमी किस स्पीड से चलता, या यूँ समझ लो कि इस आदमी के अपना एफर्ट है ये कि आदमी किस स्पीड से चल सकता है, क्या उसकी अपनी वेलोसिटी हो सकती है, वो वी एम है। ठीक, अब ए वाले पॉइंट पर वो खड़ा है और वो चल पड़ता है, देखो उसको नदी के किनारा क्रॉस करना है, तो इसके दो केस बनते हैं। पहला केस है जो मैं यहाँ पे ले रहा हूँ, उस केस में क्या करता है, डायरेक्टली अपोजिट बैंक की तरफ फेस करके, यानी दूसरे किनारे की तरफ फेस करके वो डायरेक्टली स्विम करना शुरू कर देता है, मतलब सीधा उसने अपना फेस उस तरफ किया और वो तैरना शुरू कर देता है। अब अगर आपने कभी देखा हो, नदी को बहते हुए देखा हो या कभी आपने स्विमिंग की हो उसमें, तो आपको एक अंदाज़ा होगा कि वो बहा के लेके जाती है, वो आपको थोड़ा सा आगे स्विम कर जाएगी, करा के लेके जाएगी। या किसी को स्विम करते हुए अगर आपने देखा हो तो आपको ये एहसास होगा कि वो चीज़ कभी भी, वो, वो बंदा कभी यहाँ नहीं पहुँचेगा, क्योंकि नदी उसको अपनी तरफ बहा के लेकर के जाएगी और वो बंदा धीरे धीरे यहाँ पे पहुँच जाता है। जब वो निकलता है दूसरे किनारे पर तो वो सी पॉइंट पर होता है, जबकि वो निकला था बी पॉइंट की तरफ फेस करके, यानी उसे जाना था जिस जगह पे, वो उस जगह पे नहीं पहुँचता, नदी उसको आगे बहा करके लेके जाती है।
ठीक है, तो ये हमको ये बताना होता है, इसमें क्वेश्चन दो तीन तरह के आते हैं कि कितना मतलब टाइम वाइम पूछ लेते हैं कि एक्स क्या रहेगा, वो सब पूछ लेते हैं। एक्स क्या है, बी टू सी का डिस्टेंस, ये सब पूछ लेते हैं हम। अब कुछ इंपॉर्टेंट बात सुनो ध्यान से। अच्छा, पहली बात जैसे आपको मैंने पहले बताया था कि ये सारे क्वेश्चन एक एक बार कभी ना कभी आए किसी ना किसी एग्जाम में, किसी ना किसी के क्या मोस्टली आईआईटी में ही आए। तो आईआईटी के एग्जाम में कभी ना कभी ये आए। उसके बाद क्या हुआ कि वहाँ पर तो ये कभी रिपीट नहीं हुए, लेकिन इसके ऊपर बेस्ड लोगों ने अपने कॉन्सेप्ट बना लिए, पाँच छः क्वेश्चन अपनी तरफ से बना लिए और बुक्स में दे दिए जाते हैं। तो इससे क्वेश्चन आपको बुक्स में मिलेंगे, वहाँ पर सिमिलर क्वेश्चन मिले आपको, इसके आसार तो बहुत ही कम, मतलब आईआईटी एडवांस में तो रेयर कोई चांस होगा आपको कि क्वेश्चन पहले जैसा मिल जाए, कॉन्सेप्ट सिर्फ पहले जैसा मिलेगा, क्वेश्चन तो नया ही मिलेगा। हाँ, कभी कभार ऐसा होता है कि जेईई मेंस में या नीट में रिपीट हो जाता है क्वेश्चन जो पहले कभी आईआईटी वगैरह में आया हुआ हो, तो वहाँ पर आपकी हेल्प हो सकती है कि इस टाइप का क्वेश्चन अगर आ जाए तो वहाँ आसार बन सकते हैं, लेकिन एडवांस में क्वेश्चन नया ही आता है और वहाँ पर भी चांसेस तो अच्छे खासे रहते हैं कि नीट में भी और जेईई मेंस में भी क्वेश्चन नया ही आ जाए। तो मेन चीज़ ये है कि कॉन्सेप्ट आपको समझना है, सिर्फ वही रिपीट होगा, सिर्फ कॉन्सेप्ट रिपीट होगा, क्वेश्चन रिपीट नहीं होगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान से समझनी होगी, क्या पता वो रिवर के साथ नहीं किसी और के साथ बात को पूछ लें, आप इसलिए ध्यान से समझना। तो जो बेसिक कॉन्सेप्ट है वो सुनो, कॉन्सेप्ट क्या है कि किसी बॉडी के पास जिस भी तरफ वेलोसिटी है, चाहे छोटी हो चाहे बड़ी हो, किसी बॉडी के पास जिस भी तरफ वेलोसिटी है, चाहे उसका छोटा सा टुकड़ा भी क्यों ना हो, बॉडी उधर जाएगी जरूर, उसे कोई रोक नहीं सकता। ठीक, किसी बॉडी के पास हल्की सी भी वेलोसिटी है, बॉडी उस तरफ जाएगी जरूर, कोई उसे रोक नहीं सकता। जैसे ये चीज़ है हमारे पास मार्कर है, अगर मैंने इसको तीन वेलोसिटी दी, ठीक है, तीन वेलोसिटी मैं इसको देता हूँ, एक वेलोसिटी देता हूँ मैं इसको आगे की तरफ पाँच मीटर पर सेकेंड, और एक वेलोसिटी देता हूँ इसको मैं आपकी तरफ टू मीटर पर सेकेंड, और एक वेलोसिटी देता हूँ मैं इसको ऊपर की तरफ आधा मीटर पर सेकेंड। ठीक, तो मैंने इसको तीन वेलोसिटियाँ दे दी हैं, या तीन तरफ जर्क दिया इसको, तीन तरफ झटका दिया, जिससे इधर भी जा सकता है, आपकी तरफ भी जा सकता है, ऊपर भी आ सकता है। तो भाई ये तीनों तरफ जाएगा जरूर, इसे कोई रोक नहीं सकता। ये ऊपर भी जाएगा, हाँ जाएगा धीरे धीरे, वो अलग बात है, थोड़ा थोड़ा ऊपर जाएगा, थोड़ा थोड़ा आगे जाएगा। देखो क्योंकि आगे की स्पीड ज़्यादा है तो आगे तेज बढ़ेगा, थोड़ा ऊपर बढ़ेगा और थोड़ा आपकी तरफ बढ़ेगा, मतलब इसका ओवरऑल मोशन कॉम्प्लेक्स होगा, वो चीज़ थ्री डी हो जाएगी जो मैं अभी आपको बात कर रहा था, तीन दूंगा तो। और अगर दो दूंगा, जैसे आगे और ऊपर दूंगा, फिर ये थोड़ा आगे जाएगा, थोड़ा ऊपर जाएगा, थोड़ा आगे जाएगा, थोड़ा ऊपर जाएगा। क्यों? क्योंकि इसके पास दोनों वेलोसिटी हैं। तो बात समझ में आ रही है अभी किसी बॉडी के पास अगर किसी पार्टिकुलर डायरेक्शन में वेलोसिटी का कोई भी टुकड़ा अगर बनता है, क्योंकि ओवरऑल तो एक ही होगी, क्योंकि वेक्टर सम होता है, बाद में जुड़ जाएगा, नेट तो एक ही बनेगा। लेकिन उस नेट का कोई भी कंपोनेंट अगर एक तरफ बन गया तो बॉडी उधर जाएगी जरूर, उसे कोई रोक नहीं सकता। पहली कंडीशन। या इसी बात को दूसरे तरीके से अगर हम पढ़ें तो बॉडी जिस तरफ जा रही है, जिस तरफ बॉडी जा रही है उस तरफ उसको लेके जाने के पीछे वेलोसिटी की वही कंपोनेंट काम करेगा जो उस तरफ है, दूसरे वाला उसको कुछ नहीं कह सकता। समझे? ये बात बड़ी इंपॉर्टेंट है, दो लाइनें हैं, इसे दिमाग में बसा लो। वेक्टर की कहानी खत्म, मतलब पूरा मोशन इन टू डी खत्म, और मोशन इन टू डी ही ज़्यादा तंग करता है, ठीक है। वन डी तो आपका नाइन्थ में भी था, तो कहानी दोबारा बता रहा हूँ कि ये बॉडी अगर यूँ गई है, यहाँ गई है, तो इसका मतलब बॉडी आगे भी गई, बॉडी ऊपर भी गई, तो इसका मतलब कि बॉडी के पास दो वेलोसिटी तो होंगी, हर हालत में होंगी। कौन सी कौन सी? एक आगे और एक ऊपर। जितना ये ऊपर गया उसमें आगे वाली वेलोसिटी का कोई हाथ नहीं है, आगे वाली वेलोसिटी कुछ नहीं कह सकती उसको ऊपर जाने में। ठीक ऐसे ही जितना वो आगे गया उस विलो उसके उस डिस्टेंस को ट्रैवल करवाने में ऊपर वाली वेलोसिटी कुछ नहीं कह सकती, उसमें उसका कोई हाथ नहीं होगा। अब समझते हैं यहाँ पे एप्लीकेशन इसकी देखते हैं, यहाँ पर है तो ये इसके एप्लीकेशन में क्या है। इसकी एप्लीकेशन में ही कहानी है कि देखो बॉडी यूँ चली है ना, पानी आदमी चला ऊपर की तरफ फेस करके, और वो जिस चीज़ पे चला वो पानी था, और उसकी तो ज़मीन ही चल रही थी, तो वो पानी की वेलोसिटी भी उस आदमी को मिल गई, तो उस आदमी की वेलोसिटी ओवरऑल डबल हो गई। जैसे ठीक वैसे है जैसे आप गाड़ी में बैठे हो, ठीक है, ट्रेन में बैठे हो, अब आप ट्रेन के रिस्पेक्ट में चलना शुरू कर देते हो तो आपकी ओवरऑल वेलोसिटी क्या हो जाएगी, जो आपकी खुद की है प्लस जो ट्रेन की होगी, आपकी तो ज़मीन ट्रेन हो गई और ट्रेन भी चल रही है, तो आपको वो वेलोसिटी मिल जाती है, यानी आपकी ओवरऑल वेलोसिटी ऐड हो जाती है। तो ठीक उसी प्रकार इस आदमी की वेलोसिटी भी बढ़ गई, इसको दो वेलोसिटी मिल गई, एक पानी की मिल गई और एक इसको खुद की मिल गई, खुद की तो इसके पास थी ही, लेकिन ये दोनों वेलोसिटी आपस में परपेंडिकुलर हैं। नदी की वेलोसिटी इस तरफ है और ये इस तरफ है। जो दो परपेंडिकुलर वेलोसिटीज होती हैं, दो परपेंडिकुलर वेक्टर होते हैं, उनका आपस में एक दूसरे की तरफ कोई कंपोनेंट नहीं होता, उनका आपस में एक दूसरे के ऊपर कोई असर नहीं होता, वो इंडिपेंडेंट होते हैं। अगर दो परपेंडिकुलर वेक्टर हुए तो कुछ एंगल पे हुए, फिर उनके कंपोनेंट एक तरफ आ जाते हैं, एक तरफ नहीं आते हैं। ठीक है, बहुत प्रैक्टिस करना भाई। अगर ये चीज़, ये वही है बस, अब से आपकी फिजिक्स वही वाले स्टार्ट, अब से क्या पिछले एक महीने से वैसी ही चल रही है फिजिक्स। जो चीज़ चली गई वो भाई चली गई, ज़िंदगी भर आप भूल जाना कि ज़िंदगी में दोबारा कोई मौका मिलेगा आपको, सीख जाओगे कि ऐसा करने का। क्योंकि ड्रॉप ईयर में अक्सर बच्चों को वहम रहता है कि ड्रॉप ईयर में सीख लेंगे, ड्रॉप ईयर में कोई नहीं सीखता भाई, एक ही साल में, एक साल तो होता भी नहीं, आठ महीने में करना होता है पूरा सब कुछ।
तो कहानी समझ में आ रही है अभी क्या हुआ, इसकी ज़मीन चल रही है, इसके पास दो वेलोसिटी है, एक वेलोसिटी पार करवाने की है उस तरफ की है और एक वेलोसिटी उस तरफ की है। तो क्योंकि दो हैं, ये दोनों डिस्टेंस कवर करेगा जरूर, ये आगे भी जाएगा और ये उधर भी जाएगा, ये कुछ भी कर ले, कितना भी तेज स्विमर हो, इसकी रिवर नदी की वेलोसिटी एक किलोमीटर पर आवर हो और इस आदमी की वेलोसिटी भले ही सौ किलोमीटर पर आवर हो, ये किसी बोट में चले, शिप में चले, तो भी ये बी पे लैंड नहीं कर सकता, ये बी से आगे ही लैंड करेगा। कुछ तो ये आगे जाएगा ही, क्योंकि वो वेलोसिटी अपना काम करेगी ही करेगी जो नदी की है, वो इसको आगे लेकर के ही जाएगी। ए से चल के बिल्कुल अपोजिट वाले पॉइंट बी पर पहुंचने की सिर्फ एक ही कंडीशन है, अगर उस तरफ फेस करके चलना है, मतलब अगर ए की ए से लेकर के बी की तरफ फेस करके ही तैरना है और बी पर ही पहुंचना है, तो उसके लिए सिर्फ एक ही कंडीशन है, नदी को रुकना पड़ेगा। अगर नदी चलेगी तो ये वहां नहीं पहुंच सकता भाई, चाहे कितना स्लो चल ले नदी, ये आगे जाएगा ही जाएगा, थोड़ा आ, कम आगे जाएगा। अगर तेज चलेगी नदी तो ज़्यादा आगे जाएगा, लेकिन वहां नहीं कभी जाएगा जो बी वाला पॉइंट है, अगर ये यूं तैरा तो। ठीक है, पॉइंट समझ में आ रहा है क्यों? क्योंकि इसकी नदी की वेलोसिटी अपना काम करेगी ही करेगी, वो इसको आगे लेकर के ही जाएगी। तो ये यहाँ पे पहुँच गया सी वाले पॉइंट पर। अब देखो तो इसमें तीन डिस्टेंस है, एक डिस्टेंस ए टू बी है, एक डिस्टेंस बी टू सी है और एक डिस्टेंस ए टू सी है। अब जो मैंने आपको कॉन्सेप्ट समझाया था, अब उसकी वो एप्लीकेशन आएगी, कैसे वो इम्प्लीमेंट होता है। ठीक है, वो इम्प्लीमेंटेशन देखना, नहीं तो फिर धक्के खाना वेदांतु वेदांतु में और आकाश वकाश चक्कर काटते रह जाओगे। सुनो यहाँ पे क्या हो रहा है इसमें, तो ए बी डिस्टेंस जो है इसका, ए बी डिस्टेंस उसको चलवाया किसने? उसकी खुद की वेलोसिटी ने। मतलब नदी पार करवाने में हाथ सिर्फ उसका अपनी वेलोसिटी का है, क्योंकि उसका अपना एफर्ट ही था जो नदी के अक्रॉस चल रहा था, जो उसको दूसरे बैंक की तरफ लेके जा रहा था। ठीक है, वो उतना ही लगेगा चाहे वो कितना तेज नदी चल रही हो। तो मतलब A to B distance travel करवाने में सिर्फ वेलोसिटी ऑफ एम काम कर रही है, उसमें वेलोसिटी ऑफ रिवर की कोई रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। ठीक है, ए टू बी ट्रैवल करवाने में। और बी टू सी चलवाने में, मतलब ये वो कितना वो आगे खिसक गया, इसको चलवाने में वेलोसिटी ऑफ रिवर का ही हाथ है, उसमें वेलोसिटी ऑफ मैन कुछ नहीं कर सकती। वो किसका होगा? वेलोसिटी ऑफ रिवर का होगा। हाँ, लेकिन गया वो ऐसे था, मतलब ये तो हम इसको देखो अभी चल कैसे रहा है, टू डी में चल रहा है। अगर वो टू डी में चलता है ना तो हमारे पास इक्वेशन है सारी वन डी की है, है ना। वेलोसिटी is equal to, जो भी थ्री इक्वेशन मोशन पढ़ रखी है सारी मैंने पढ़ा बताया था वन डी की है। तो क्योंकि वो वन डी की इक्वेशन है और हम टू डी में लगाना चाहते हैं, तो हमें ना कंपोनेंट्स को देखने का एक नज़रिया होता है। ठीक है, इसको हम अलग तरीके से देख लेते हैं, क्योंकि हमारे पास जो ज्ञान है, जो मैथमेटिक्स है, वो सिर्फ वन डी का है। तो हमें उसको टू डी में अगर इंप्लीमेंट करना हो तो इसको कुछ और नज़रिए से देखना पड़ेगा। और वो नज़रिया ये होता है कि अगर इसको कोई बंदा यहाँ से देख रहा हो बहुत दूर से, मतलब देखो वो कोई नदी में वहाँ से कोई चल रहा है, यूँ समझो कि आप यूँ खड़े हो, ऐस नदी यूँ आपकी तरफ आ रही है, आप पुल पे खड़े हो और आपसे दूर कोई बंदा इधर इस वाले कोने से शुरू हुआ और यूं तैरना शुरू करता नदी के दूसरी तरफ।
इमेजिन कर पाए? नदी है, आपकी तरफ बह रही है, तो आप बहुत दूर खड़े हो दूसरे पुल पे और बीच में नदी को कहीं दूर कोई आपसे, यहाँ से बंदा शुरू होता है और यहाँ तरफ चल के जाता है, तो आपको क्या नज़र आएगा? आप ये नहीं देख पाओगे कि वो कितना अपने जहाँ चलना लगा, जहाँ पहुँचने सोचा था उसने जहाँ पहुँचने का, यानी बी पॉइंट से कितना आपकी तरफ खिसक आया, वो आप नहीं इमेजिन कर पाओगे। आपको सिर्फ डिस्टेंस नज़र आएगा कि उसने नदी पार कर ली है। मेरी बात समझ में आई? मतलब आप ऐसा मानो कि आप यहाँ से देख रहे हो उसको, इधर से देख रहे हो, तो अगर आप उसको ऐसे दूर से देखोगे तो आपको सिर्फ उसका ऐसा लगेगा जैसे उसने ए बी डिस्टेंस कवर कर लिया है, आपको बी सी डिस्टेंस नज़र नहीं आएगा। जैसे अगर ये पेन ही आप देख रहे होंगे तो आप इस पेन में ये नहीं बता सकते, अगर सीधे से देखोगे कि ये पेन मैंने कितना सीधा पकड़ा है। सिर्फ आपको पेन की ये लंबाई नज़र आ रही होगी जो प्रोजेक्टेड है, जो मेरी तरफ प्रोजेक्टेड है। हाँ, अगर आप इसको टॉप से देखोगे तो आपको शायद दिख जाए कि ये पेन दरअसल टेढ़ा था, सामने से क्या नज़र आएगा आपको? सीधा नज़र आएगा। ठीक है, तो ठीक ऐसे ये लाइन जो आपको टेढ़ी दिख रही है वो एक अलग पॉइंट ऑफ व्यू है। वो हम तब देखेंगे अगर हम नदी के ऊपर से देखेंगे उसको, बह रहा होगा, हम नदी के ऊपर से देखेंगे उसको, तो हम सब कुछ देख पाएंगे कि वो आगे भी चला गया और वो इधर भी आ गया। ठीक, तो वो बंदा उसको क्या दिखाई देगा जो यहाँ से देखेगा, उसको सिर्फ ए बी नज़र आएगा, और जो बंदा उसको यहाँ से देखेगा बहुत दूर से, इस साइड से, उसे सिर्फ बी सी नज़र आएगा। ठीक है, देखो इमेजिनेशन तो बहुत स्ट्रॉन्ग करनी पड़ेगी भाई, इसके बगैर तो कोई सॉल्यूशन है ही नहीं, सब्स्टिट्यूट नहीं है कोई चीज़ का। तो आप इमेजिन करो कि कोई बंदा, अब आप पीछे से खड़े हो उसके, उस आदमी के बैक साइड में हो, वो पार करके जा रहा है नदी को, तो आप फिर उस दूसरा किनारा आपके बिल्कुल ठीक पॉइंट सामने है, तो आपको ये दिखाई नहीं देगा अगर आप बहुत दूर हुए कि नदी पार कर ली कि नहीं, आपको सिर्फ ऐसा लगेगा जैसे नदी में बहता जा रहा है, आगे बहता जा रहा है, तो आप उसका इधर वाला डिस्टेंस ही देख पाओगे जो वेलोसिटी ऑफ रिवर के अलोंग है। और इन्हीं दो पॉइंट ऑफ व्यू से हम अपनी इक्वेशनें लगा देते हैं। एक कहता है कि वो चल रहा है यहाँ, ये वाला कहता है वो चल रहा है अलोंग ए बी, और ये कहता है वो चल रहा है अलोंग ए सी। और देखो उसने पहुँचना तो सी पे है, जब दूसरे किनारे पे वो पहुँचेगा तो वक्त तो उतना ही लगेगा ना उसको, वो सी पॉइंट पे पहुँचेगा। तो ये कहेगा कि भाई वो सेम मान लो उस टाइम को मान लो टी में, तो ये कहेगा कि वो टी सेकंड में उसने डिस्टेंस कितना ट्रैवल किया ए बी, और ये कहेगा उसने उसी टाइम में कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया बी सी। और जो टॉप से देख रहा होगा, मान लो आपके पास हेलीकॉप्टर हो, ऊपर से आप देख रहे होंगे, तो आप कहोगे उसने उतने ही टाइम में डिस्टेंस ट्रैवल किया ए सी। ठीक है, देखो ये बहुत खोल के मैं आपको समझा रहा हूँ, अगर आप समझ पाए तो। तो तीन अलग अलग पॉइंट ऑफ व्यू बनते हैं। इमेजिन करो कि कोई नदी बह रही है, उस नदी में जिस तरफ नदी बह रही होती है तो आप उसके दूसरे पुल पे खड़े हो, वो एक पुल पे लड़का है जो तैर कर रहा तैर रहा है और आप उसके दूसरे पुल पे बहुत दूर खड़े हो, वहाँ से देख रहे हो। तो नदी केवल लाइन से अगर आप देखोगे तो आपको लगेगा कि उसने मान लो उसने पंद्रह मिनट में नदी रिवर क्रॉस की तो आपको लगेगा तो उसने पंद्रह मिनट में कितना ट्रैवल किया है, नदी के आर पार चला गया है, ठीक। और जो बंदा दूसरे किनारे पे खड़ा होगा, जिस बंदे जिस पे वो तैर रहा, जहाँ से उसने तैरना शुरू किया था, अगर वहीं पे खड़ा होकर कोई बंदा देखेगा तो उसको लगेगा शायद उसने पंद्रह मिनट में वो बह गया है कितना, बी सी। और जो बंदा हेलीकॉप्टर से ऊपर से देखेगा उसको लगेगा शायद वो चल गया है कितना, ए सी, मतलब बह भी गया है और चल भी गया है कितना। तो तीनों के नज़रिए से टाइम कितना है, सेम टी। तो तीनों के नज़रिए से अगर हम इक्वेशन लगा दें टी टाइम के लिए, तो ये कहेगा, ये वाला कहेगा कि एक्स डिस्टेंस चला गया विद वेलोसिटी, लेकिन एक्स चलवाया किसने, नदी ने, तो x upon V R time है, समझे ना, क्योंकि भागे कौन लेके जाएगा, नदी, उसको लगी नहीं रहा कि वो अपना भी स्पीड है उसकी, और ये क्या करके लेके जाएगा, इसके, इसके नज़रिए से, इस वाले पॉइंट ऑफ व्यू से उसे क्या लगेगा कि उसने डी डिस्टेंस कवर किया और नदी पार की, नदी पार इसके अकॉर्डिंग किसने करवाई, इसके अकॉर्डिंग करवाई उसको वेलोसिटी ऑफ एम ने, वेलोसिटी ऑफ एम ने, तो इसका टाइम बना डी अपॉन वी एम, दोनों सेम है। और जो बंदा ऊपर से देख रहा है वो कह रहा है कि उसने चला कितना, D square plus X square का root, D square plus X square का रूट कितनी स्पीड से वो वेलोसिटी टोटल थी, तो वी एम स्क्वायर यहाँ पे मैंने सोल्व कर रखा है, V M square plus V R square का रूट, ये नेट आ जाएगा इसका रूट, तो ये वेलोसिटी थी। तो तीनों से क्या कह रहा है, टाइम सेम, तो ये सिंपल इक्वेशन होती है। इसको सोल्व कर लोगे आपके अपने आप, जो इसमें से एक दो अननोन होते हैं, एक अननोन होता है, दो तीन पता होते हैं, तो आप सोल्व कर लेते हैं। समझ में कॉन्सेप्ट ये था कि भाई जो डिस्टेंस चल रहा है उस डिस्टेंस को वही चलवाता है। या मैंने यहाँ पे भी सोल्व करके अगर आप टेंजेंट थीटा रिजल्टेंट निकालोगे, कितना एंगल पे कितना दूर जगह पे लैंड करेगा, उसको देखने का एक और नज़रिया भी था, मैंने एक और तरीके से भी किया है ट्राइंगल से। अगर आप देखो तो वेक्टर का ट्राइंगल बनाऊँ मैं तो ये थीटा बन गया, ये वी एम बन गया, ये we are बन गया, ये we net बन जाएगा कि देखो V M net V R total कितना बनेगा, पहले से दूसरे को जोड़ दो तो ये बन गया we net. ये हो गया किसका ट्राइंगल, वेलोसिटी ट्राइंगल। एक ऐसे ही होता है डिस्टेंस ट्राइंगल, ये वाला डिस्टेंस ट्राइंगल। तो थीटा तो ये भी सेम आएगा ना, ये थीटा बनेगा हमारा x tangent theta x upon D, तो टेंजेंट थीटा यहाँ पे बना हमारा V R upon V M, यहाँ बना एक्स अपॉन डी, तो वहाँ से भी ये चीज़ इक्वेट कर गई। ये बात दोनों इक्वेशन सेम है अगर आप चेंज करोगे तो। देखो उम्मीद है आपको समझ में आया होगा, लेकिन इतना आसान नहीं है। अगर आपको नहीं समझ में आया तो कोई बात नहीं, पहले तो कोशिश करना कि वीडियो को बार बार सुन सको, फिर भी समझ में ना आए तो मुझे कमेंट करके बताना कि भी हमें दिक्कत आई है, हम नहीं समझ पाए हैं, तो फिर मैं किसी और तरीके से कोई और एग्जांपल लेकर के बताऊँगा। देखो वीडियो में बताना अलग चीज़ होती है और क्लास में बताना अलग चीज़ होती है। यही चीज़ है कि वीडियो कभी सब्सटीट्यूट नहीं हो सकती क्लासरूम का, भले ही उसे कोई भी दे। तो अक्सर बच्चों को वहम रहता है कि भाई आकाश की शायद वीडियो अलग होगी और एलन की वीडियो अलग होगी या कहीं और की वीडियो अलग होगी, कहीं की कुछ नहीं होती भाई। मेन चीज़ होती है अगर टीचर आपके सामने है तो आपके मन में एक अलग सवाल उठेगा, आपके हर सवाल के जवाब दिए जा सकते हैं, क्योंकि हर बंदे को एक चीज़ को देखने का नज़रिया अलग होता है। तो अब आपका नज़रिया अलग होगा, मेरा नज़रिया शायद अलग होगा, मुझे लग रहा है शायद जो दिक्कत आ रही होगी क्या पता आपको उससे अलग कोई दिक्कत आ रही हो, तो मैं उस तरीके से नहीं समझ सकता कि क्या आपको परेशानी आई होगी। तो फिर भी आप बता देना कि हमको ये दिक्कत आई है, तो मैं क्लियर करने की कोशिश करूँगा उस चीज़ को कि कैसे कुछ और तरीके से कोशिश की जाएगी कि वो क्लियर हो जाए, ठीक। तो खैर कोई बात नहीं। अब ये था हमारा वेलोसिटी को, इसको नदी को पार करने का तरीका, किस वेलोसिटी से उसको पार करते हैं। अब अगली बात आती है, नेक्स्ट है कि एक और तरह का टॉपिक रहता है। मतलब इस केस में क्या होता है कि हम सिर्फ डायरेक्टली अपोजिट की साइड पे फेस करके चल पड़ते हैं। जहाँ पे नदी है, हमें सीधा हम कूद गए नदी में, दूसरे किनारे की तरफ मुँह किया, हमने तैर गए और हम दूसरे किनारे पे पहुँच तो गए लेकिन थोड़ा आगे पहुँच गए, ठीक। ये वाला चीज़ होता है कि डायरेक्टली अपोजिट बैंक की तरफ फेस करके तैरना। दो तरीके से क्वेश्चन आता है, एक तो ये कहेंगे कि डायरेक्टली अपोजिट बैंक की तरफ फेस करके तैरना, या क्वेश्चन एक और तरीके से आता है शॉर्टेस्ट टाइम। अगर आप चाहते हो कि नदी को, रिवर को कम से कम टाइम में फेस पार करना है तो उसका यही एक तरीका है, डायरेक्टली नदी में कूद जाओ अपोजिट बैंक की तरफ फेस करके। वो डिस्टेंस छोटा नहीं होगा लेकिन वो समय छोटा होगा, उससे छोटा टाइम में आप कभी पार नहीं कर सकते। मतलब ये जो डिस्टेंस है ए सी, ये डिस्टेंस भले ही स्मॉलेस्ट ना हो पार करने का, आप इससे छोटे डिस्टेंस से भी पार कर सकते हो, लेकिन थोड़ा इधर मुंह करके तैरना पड़ेगा। तो इस छोटे डिस्टेंस से पार तो हो सकती है नदी, छोटे डिस्टेंस से डिस्टेंस इससे कम हो सकता है लेकिन टाइम इससे कम नहीं लग सकता, टाइम इससे ज़्यादा ही लगेगा अगर आपने कुछ भी और किया तो। अगर आप डायरेक्टली इसके अलावा किसी और एंगल पे मुंह करके स्विम करते हो तो आपको वक्त इससे ज़्यादा ही लगने वाला है। तो ये स्मॉलेस्ट टाइम के लिए भी कंडीशन होती है कि आप डायरेक्टली बी की तरफ फेस करके तैरो, अपोजिट बैंक की तरफ फेस करके स्विम करो, तो वो स्मॉलेस्ट टाइम होता है, ठीक है। अब एक और क्वेश्चन आता है इसमें, अगर हम चाहें कि शॉर्टेस्ट पाथ पे चलें, कि हमको तो बहुत छोटे डिस्टेंस से वहाँ पहुँचना है, तो क्यों टाइम ज़्यादा लगता है उस केस में? क्योंकि ना वेलोसिटी पूरी काम नहीं करती, आपकी आधी वेलोसिटी काम करती है। यहाँ भी दिखाऊंगा भी आपको कैसे काम होता है। तो अगर शॉर्टेस्ट पाथ से कोई हमें कह दे कि भाई नदी को पार करो, तो शॉर्टेस्ट पाथ तो क्या बनेगा भाई, ए बी से छोटा और कोई पाथ हो ही नहीं सकता, है ना, दो परपेंडिकुलर से छोटा और क्या होगा, तो ये शॉर्टेस्ट पाथ है। तो ये शॉर्टेस्ट पाथ है। अगर आपको कोई कहे कि भी इसके अलोंग चलना है तो कंडीशन है बॉडी जाती वहाँ है जहाँ नेट वेलोसिटी हो, ठीक। दो बातें बताई ना आपको कि बॉडी जहाँ वेलोसिटी होगी उधर जाएगी जाएगी, जहाँ बॉडी जा रही है उधर वेलोसिटी होगी ही होगी। तो वो था, मैंने अगर कंपोनेंट में देखें तो, कंपोनेंट में देखें तो कंपोनेंट क्या था, बॉडी आगे भी जा रही है और ऊपर भी जा रही है। लेकिन अगर बॉडी को ओवरऑल देखें तो बॉडी ओवरऑल उधर जाती है जहाँ पे ओवरऑल वेलोसिटी बनती है, यानी जितनी भी उसके पास वहाँ वेलोसिटी हो, 10 20 30 40 50 जितनी वेलोसिटी हो, उन सब का वेक्टर का सम की डायरेक्शन जिस तरफ आएगी बॉडी ओवरऑल वहाँ जाएगी, यानी कि नेट वेलोसिटी जिस तरफ आएगी बॉडी ओवरऑल उस तरफ जाएगी, ठीक है। तो अब बॉडी को जाना है कहाँ पे, ए टू बी। तो हम चाहते हैं कि हमारा जो नेट है, हमारा जो रिजल्टेंट है वो कहाँ पे आए, ए टू बी आए। तो अगर रिजल्टेंट ए टू बी आएगा तो उसके लिए कंडीशन क्या बनेगी कि ये यहाँ पे आना चाहिए। अब देखो इसमें हमारे ऊपर हमारे बस में नहीं है नदी की वेलोसिटी, रिवर की वेलोसिटी को हम कंट्रोल नहीं करते।
ना डायरेक्शन कंट्रोल कर सकते उसको हम। तो नदी की वेलोसिटी, रिवर की वेलोसिटी की डायरेक्शन हमसे कंट्रोल नहीं होगी, उसका मैग्नीट्यूड भी हमसे कंट्रोल नहीं होगा। तो इसीलिए हम, हमारा ये तो रिक्वायरमेंट है कि नेट इधर आए और रिवर की वेलोसिटी हमसे कंट्रोल नहीं होती, वो इधर ही आएगी। तो अब एक ही चीज़ बचती जो हमारे हाथ में है, वो है स्विमर की वेलोसिटी, कि स्विमर की वेलोसिटी इस तरीके से आए कि ये ट्राइंगल कंप्लीट हो जाए, ये प्लस ये, नेट क्या बनेगा ये। तो ट्राइंगल इस तरीके से कंप्लीट हो कि नेट कहाँ पे आ जाए, बी की तरफ आ जाए। तो उसमें हम वेलोसिटी ऑफ एम यानी आदमी की या स्विमर की वेलोसिटी को एडजस्ट कर लेते हैं कि वो इस तरफ आ जाए, समझे। तो कुछ थीटा एंगल पे, यानी कि अब आप समझ भी रहे हो अभी दूसरे बैंक पे जाना है तो थोड़ा पीछे मुँह करके स्विम करना पड़ेगा, क्योंकि थोड़ी नदी बहाएगी, थोड़ा हम जाएंगे तो हम यूं चलते हुए जाएंगे। तो वो बंदा जब यहाँ पहुँचेगा तो वो लगातार इस तरीके से ट्रैवल कर रहा होगा, ऐसे उसका फेस रहा होगा, फेस पीछे रहेगा, चलेगा और डायरेक्टली अपोजिट ही, ठीक है। तो इस तरीके से अपोजिट डायरेक्शन क्रॉस करता है। तो ये थीटा एंगल बताना होता है कितने एंगल पे फेस करे वो कि वो डायरेक्टली अपोजिट बैंक पे पहुंच जाए, ठीक। तो उसके लिए तरीका क्या होगा, थीटा कैसे निकालेंगे भाई हम? देखो सिंपल कहानी है, अभी जो इसमें जो दो साइड आपको पता है वो यूज़ करते हैं ट्रायंगल में, साइन थीटा कॉस थीटा में दो साइड यूज़ होते हैं ना, तो कौन सी यूज़ करते हैं जो दो दो साइड हमको पता है। अब we net हमको पता तो है, निकाल सकते हैं, लेकिन तो अभी निकालना पड़ेगा ना, जो मालूम है पहले से क्यों ना उनको यूज़ किया जाए। जो मालूम है वो तो ये और ये पता है। तो थीटा के हिसाब से वो चीज़ क्या हुई, एक तो क्या हुआ हमारे पास परपेंडिकुलर और एक क्या हुआ हाइपोटेन्यूज। तो परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज क्या कहते हैं हम, साइन थीटा कहते हैं। तो साइन थीटा क्या आएगा, V R upon V M. तो इस थीटा पे अगर चला, इस थीटा पे अगर वो चला तो वो बैंक शॉर्टेस्ट पाथ से चलते हुए अपोजिट बैंक पे अपोजिट किनारे पे पहुंचेगा। अगर sine theta is equal to V R upon V M हुआ, ये एंगल है विद वर्टिकल, कई बार हॉरिजॉन्टल से माप लिया जाता है, फिर ये कॉस बन जाएगा, ठीक है। क्योंकि 90 माइनस थीटा सिंपल भी समझ सकते हैं आप, sine 90 minus theta cos theta होता है, ये मैथमेटिक्स का रूल है। तो वही उम्मीद है कि आप समझ रहे होंगे, ऐसा बस मैं उम्मीद ही कर सकता हूँ कि मुझे आपके चेहरे नज़र नहीं आ रहे कि जिससे मैं ये देख सकूँ कि भाई किस बच्चे को समझ में आ रहा है, किस बच्चे को समझ नहीं आ रहा है। हाँ, लेकिन फिर से एक बार फिर बता देता हूँ कि भाई अगर अभी समझ में नहीं आया, ज़िंदगी भर भूल जाना, समझ में कभी नहीं आएगा। तो अभी एफर्ट कर लो, फीडबैक दे दो कि कौन सा टॉपिक आपको समझ में आ रहा है, कौन सा टॉपिक समझ में नहीं आ रहा है। मैं टॉपिक पे टॉपिक करवाया जा रहा हूँ, मुझे पता नहीं चल रहा है कौन बच्चा कितना कर रहा है, कितना नहीं कर पा रहा है, तो वो बहुत ज़रूरी है, ठीक है। शक्लें मुझे नज़र नहीं आ रही आप लोगों की कि मैं शक्ल रीड कर लूँ, बता दूँ कि अभी इस बच्चे को समझ में नहीं आ रहा है और मैं कुछ और एफर्ट से कर दूँ, तो मुझे बताओ प्लीज़ कि किसको समझ में नहीं आ रहा है, ठीक है। तो अभी तो मैंने कोशिश कर दी कि भाई ये यहाँ पे ये रहेगा, ये तो मैंने सिंपल बता दिया इस तरीके से रहता है। अच्छा, मैं टाइम निकालूँ तो कितना समय उसको लगेगा? अब देखो उसको चलना कितना है, डी डिस्टेंस, और डी डिस्टेंस कौन चलवाएगा, डी वाली वेलोसिटी, जिधर का डिस्टेंस उधर की वेलोसिटी, कहानी खत्म बस। ये बात आपको समझ में आई हो, ये टाइम वाली कि उसको सेम टाइम लगेगा जो मैंने प्रोजेक्शन बताया था, वो टाइम वाली बात अगर आपको समझ में आई हो तो बहुत बढ़िया, बहुत बेस्ट है, फिर तो आपकी इमेजिनेशन बहुत स्ट्रॉन्ग है, कोई रोक नहीं सकता आपको आईआईटी पहुंचाने से। और भाई आईआईटी पहुंचना है, बगैर इमेजिनेशन के नहीं पहुंच सकते, आपको इंजीनियर बनना है, जिसका ये नहीं चलता वो इंजीनियर नहीं बन सकता, कुछ नहीं, बैंक बैंक में घुसना पड़ जाएगा, कुछ नहीं बचेगी बात। अगर ढंग से इंजीनियर बनना है, इसका चलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, रट्टे से काम नहीं चलेगा वहाँ पे।
तो फिर भी खैर कोई बात नहीं, बता देता हूँ, क्योंकि अगर आपके और एम हो, अगर आप अच्छे इंजीनियर ना बनना चाहते हो कि दूसरे टाइप के इंजीनियर भी हैं इंडिया में बहुत सारे, और डॉक्टर तो हैं ही, तो यहाँ पे सिंपल डायरेक्ट टेक्निक भी चल जाती है। वो डायरेक्ट टेक्निक ये है कि जिधर का डिस्टेंस उधर की वेलोसिटी का रेशो बराबर है, कहानी ख़त्म। जिधर का डिस्टेंस उधर की वेलोसिटी, डिस्टेंस टाइम वही है और सबका टाइम सेम है, कहानी खेल ख़त्म। इतना भी याद कर लोगे तो वो भी काम रहेगा। वही कहानी यहाँ पर लगाना चाह रहा हूँ। कितना टाइम लगेगा, जिधर का डिस्टेंस वहीं की वेलोसिटी, तो डी डिस्टेंस यूँ वाला है तो यही वेलोसिटी आएगी, और we net कितना है, इसमें अगर पाइथागोरस लगाई जाए तो कितना बनेगा, V M square minus V R का स्क्वायर का रूट, तो D upon under root V M square minus V R square. ये बना हमारे पास टाइम, कितना टाइम नदी को यहाँ से यहाँ पार करने में लगेगा। अब देखो ध्यान से, जब वो इधर गया था जो काफ़ी लंबा डिस्टेंस था, तो टाइम लगा था उसको डिस्टेंस अपॉन वी एम, और जब वो शॉर्टेस्ट पाथ से जा रहा है तो टाइम लग रहा है V M square minus V R square. अब थोड़ा सा अगर आप दिमाग लगाओ तो आप ये बात समझ सकते हो कि इसका डिनोमिनेटर बड़ा है और इसका डिनोमिनेटर छोटा है, क्योंकि देखो ये वाली बात वी एम से तो थोड़ी छोटी आएगी ना, वी एम से बड़ी तो आ नहीं सकती, वी एम के बराबर भी नहीं आ सकती क्योंकि वी एम से कुछ माइनस हुआ है फिर रूट लिया गया, तो ये बात वी एम तो से तो बड़ी ही छोटी ही है। अगर ये वाली फैक्टर वी एम से छोटा है तो ओवरऑल न्यूमरेटर बढ़ जाएगा, यानी ये टाइम ज़्यादा होगा और ये टाइम क्या होगा, कम। तो जब वो डिस्टेंस ज़्यादा था टाइम कम था, और जब डिस्टेंस कम है टाइम ज़्यादा है, तो ये उल्टा खेल हो रहा है। इसको थोड़ा समझोगे तो ऐसा इसलिए हो रहा है क्योंकि यहाँ पे उसकी पूरी की पूरी वेलोसिटी काम कर रही है नदी पार करवाने में। इस बार ऐसा नहीं हो रहा है, उसकी वेलोसिटी, जैसे मैं आपको रिजोल्यूशन सिखाया था वेक्टर का, तो अगर इसको, इस वेक्टर को आप रिजोल्व करोगे वी एम को, तो वी एम का कॉस कंपोनेंट, जहाँ पे थीटा होता है वहाँ पे कॉस होता है ना, तो वी एम कॉस थीटा ही सिर्फ नदी पार करवा रहा है और वी एम साइन थीटा सिर्फ नदी के बहाव को रोक रहा है, यानी कि उसने अपनी आधी एनर्जी नदी के बहाव के अगेंस्ट वेस्ट कर दी और आधी ही एनर्जी उसने यूज़ की नदी पार करने में, क्योंकि कॉस थीटा कंपोनेंट वन से छोटा ही होगा तो ये वैल्यू हमेशा छोटी आती है। तो कुछ पोर्शन अपनी एनर्जी का वो यूज़ कर रहा है नदी के फ्लो को काउंटर करने के लिए, इसीलिए उसकी वेलोसिटी ओवरऑल कुछ कम आती है, ठीक है। और वेलोसिटी कम होने से डिस्टेंस भी भले ही कम हुआ लेकिन वेलोसिटी ज़्यादा कम हुई तो ओवरऑल टाइम बढ़ गया। ये था क्वेश्चन। देखो अभी आईआईटी में क्वेश्चन आया था एक साल, करा देता हूँ ये भी। आईआईटी में सवाल आया एडवांस में, तो ये एडवांस में क्वेश्चन क्या था कि एक स्विमर है, उसकी स्टिल वाटर में वेलोसिटी है पाँच kilometre per hour, still water में उसकी स्पीड है पाँच किलोमीटर पर आवर, और वो शॉर्टेस्ट पाथ से अगर चले उस नदी को पार करने में जिसकी विड्थ एक किलोमीटर की हो, तो एक किलोमीटर लंबी नदी को पार करने में उसे पंद्रह मिनट लगते हैं अलोंग शॉर्टेस्ट पाथ, छोटे पाथ से पार करने में पंद्रह किलोमीटर लगे हैं। तो ये बताओ कि उस रिवर की वेलोसिटी क्या रही होगी, फिर ये बताना है उस रिवर की वेलोसिटी क्या रही होगी। तो करते हैं सोल्व। तो क्या होगा, शॉर्टेस्ट पाथ, पहले तो इसको कन्वर्ट करो, उसने शॉर्टेस्ट पाथ है ना, शॉर्टेस्ट पाथ एक किलोमीटर है, टाइम पंद्रह मिनट है, तो सीधा आ जाएगा खेल हमारा। तो वेलोसिटी अलोंग शॉर्टेस्ट पाथ ये नेट बनेगी, तो नेट वेलोसिटी कितने मिनट, देखो ये है ना शॉर्टेस्ट पाथ ये है, और वो डिस्टेंस एक किलोमीटर है डी, और ये कितना हो गया पंद्रह मिनट, तो टाइम हो गया पंद्रह मिनट, तो वी नेट हो गया हमारे पास कितना one kilometre upon fifteen minute by sixty, यानी वन बाई फोर, तो फोर चला गया ऊपर, ये आया फोर किलोमीटर पर आवर, यानी इधर से हमको पता चला कि उसकी नेट वेलोसिटी चार किलोमीटर पर आवर की है। और वेलोसिटी ऑफ रिवर पाँच किलो, सॉरी स्टिल वाटर की में उसकी वेलोसिटी है पाँच किलोमीटर पर आवर, यानी ये वेलोसिटी ऑफ स्विमर हो गई, तो स्विमर चला होगा यूँ विद वेलोसिटी पाँच किलोमीटर पर आवर, उसकी नेट आई यूँ चार kilometre per hour, triangle law से डायरेक्ट आ रहा है कितना थ्री किलोमीटर पर आवर। ये खेल था बस। आज आसान है, तब नहीं था, क्योंकि तब ये पहली बार सवाल आया था। अब तो river problem हर किताब में है, बीस बीस क्वेश्चन उसके ऊपर हर किताब में मिल जाते हैं इजी इजी। अब लगता है आसान है, लेकिन कहानी तब की थी जब ये पहली बार आया था। तो आपके साथ भी ऐसा ही होगा, क्वेश्चन सिर्फ नया होता है, पहली बार होता है, एडवांस का सिर्फ कॉन्सेप्ट यही है, बाकी चीज़ सेम होती है। अगर दिमाग चल रहा है तो आप सोल्व कर दोगे, आईआईटी कोई बड़ी चीज़ नहीं है।